हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आर्टिकल्स पढ़ेंगे। Articles a an and the. A an and the ये आर्टिकल्स हैं। और आर्टिकल्स जो है ना, एक नाउन के उपस्थिति को इंडिकेट करते हैं, यानी कि आर्टिकल्स हमेशा नाउन के साथ ही यूज किए जाते हैं। आर्टिकल जैसे सेंटेंस है, the flower in the garden, the flowers in the garden look beautiful. तो फ्लावर्स के साथ क्या लग गया? The. Give me a book to read, तो ए बुक। तो यानी कि हमने ए का प्रयोग किया, एन का, द का, ये सब आर्टिकल हैं। तो आर्टिकल दो प्रकार के होते हैं, इनडेफिनेट आर्टिकल और डेफिनेट आर्टिकल। इनडेफिनेट यानी कि जैसा नाम से ये अनिश्चित। A and an are indefinite article. A and an क्या है? इनडेफिनेट आर्टिकल हैं। क्यों? They are called so, वे ऐसा इसलिए कहलाते हैं because, क्योंकि because they do not indicate any particular person, thing और प्लेस। किसी पर्टिकुलर पर्सन, थिंग या प्लेस को इंडिकेट नहीं करते, वो जनरल चीज़ को इंडिकेट करते हैं। जैसे a dog is barking, a dog is barking, एक कुत्ता भौंक रहा है तो ए लगा दिया। एप्पल, एन एप्पल। लेकिन जो डेफिनेट आर्टिकल है, द है, वो डेफिनेट आर्टिकल है। It is called so because it points to a particular person, thing और प्लेस। ये एक पर्टिकुलर पर्सन या थिंग और प्लेस को इंडिकेट करता है। तो ए और एन है वो सिर्फ सिंगुलर नाउन के साथ यूज होते हैं, लेकिन द है वो सिंगुलर या प्लूरल दोनों नाउन्स के साथ यूज हो सकते हैं। तो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि article, there are two kinds of article, indefinite and definite. Indefinite, A and an are indefinite because they do not indicate any particular person, thing or place, and the is definite article because it points to a particular person or thing. तो अब हम डिटेल से पढ़ेंगे। सबसे पहले indefinite article. Indefinite article A का यूज कहाँ करते हैं हम? ए का यूज कहाँ करेंगे हम? ए का यूज हम वहाँ करेंगे जहाँ जो नाउन है उसकी साउंड एक कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रही है, यानी कि जो नाउन जो हम उसको उच्चारण करेंगे वो a is used before nouns beginning with consonant and consonant sounds, जैसे a boy, a girl, a book. इन सभी में आवाज़ हम बोल के देखते हैं तो ए बॉय स्टार्ट कहाँ से होता है? बॉय, बॉ।
बैस आया, कोई वॉवल नहीं आया। तो जो नाउन कॉन्सोनेंट की साउंड से स्टार्ट होंगे वो उसमें हम ए का प्रयोग करते हैं। यूरोपियन, अब स्टार्टिंग में आने को तो इसमें क्या वॉवल आ गया ई, लेकिन इसका उच्चारण कहाँ से होता है? यूरोपियन यू से स्टार्ट हो रहा है, वॉवल से स्टार्ट नहीं हुआ, तो इसलिए हम इसमें भी ए का प्रयोग करते हैं। और एन का प्रयोग, एन का प्रयोग हम कहाँ करेंगे? एन का प्रयोग हम वहाँ करेंगे, An is use before nouns beginning with vowel sound. Vowel से या वॉवल साउंड से स्टार्ट हो रहे हैं, मेन वॉवल से होने के बजाय हम मेन ये कहेंगे कि जो वॉवल साउंड से स्टार्ट हों उनके साथ हम एन का प्रयोग करेंगे। जैसे an apple, an aeroplane, an elephant, an M L A. तो इस ढंग से जो एन की साउंड से स्टार्ट हो यानी कि वॉवल की साउंड से स्टार्ट हो उनमें हम एन का प्रयोग करेंगे। तो इंडेफिनिट Article A और एन का कहाँ का प्रयोग होता है? सिंगल एंट्री के लिए प्रयोग होता है। कई बार जैसे एक दर्जन केले, एक दर्जन अंडे, तो वो पूरी क्वांटिटी को दर्शाने के लिए भी a dozen egg, a cup of sugar, इस ढंग से भी हम ए का प्रयोग करते हैं। To show rank, profession and community, a Muslim, a doctor. To indicate any for identify or individual as the representative of a class, a child should obey his parents. और प्रॉपर नाउन से पहले भी हम कई बार ए का प्रयोग, हालाँकि नहीं होता प्रॉपर नाउन से पहले, लेकिन before a proper noun to point out an unfamiliar person, a Sonali Sharma wants to meet you, कोई सोनाली शर्मा आपसे मिलना चाहती है। इस ढंग से कई बार हम आमतौर पर the use होने होते हैं, लेकिन हम ए और एन का प्रयोग इस ढंग से करते हैं। तो ए और एन का प्रयोग आपको क्लियर हो गया कि जो वॉवल साउंड से स्टार्ट हो उनमें एन लगाएँगे, और जो वॉवल साउंड कॉन्सोनेंट की साउंड से स्टार्ट हो वो उनमें हम ए लगाएँगे। एक दो एग्जाम्पल देख लें। फर्स्ट है apple day keeps the doctor away. अब हमको इन सेंटेंस में प्रॉपर Article फिल करते हुए प्रॉपर सेंटेंस को दोबारा लिखना है। Apple day keeps the doctor away, तो इसमें प्रॉपर क्या आएगा? An apple a day keeps the doctor away. Second है he is doctor by profession, तो he is a doctor, he is a doctor by profession. ऐसे आपको इन सब में Article फिल करने हैं। नेक्स्ट आता है डेफिनिट Article. डेफिनिट जैसा बताया गया था कि स्पेसिफाई करता है, विशेषता प्रकट, विशेष रूप से पर्टिकुलरता को, यानी कि पर्टिकुलर पर्सन प्लेस थिंग को दर्शाता है। जैसे द बटरफ्लाई, अब द बटरफ्लाई कौन सी तितली, the butterfly which flew into the room, जो कमरे में उड़ रही थी। The butterfly which flew into the room was pink, कि वो गुलाबी रंग की थी। अब ये आम बटरफ्लाई नहीं रही, विशेष हो गई। कौन सी बटरफ्लाई का जिक्र कर रहा है, which flew into the room, into the room, जो कमरे में उड़ रही थी वो गुलाबी थी। तो हमें बटरफ्लाई के साथ क्या लगा दिया, द। सीधा होता a butterfly is flying in the room. अब लेकिन वहाँ उसका स्पेशल जिक्र हो गया कि कौन सी बटरफ्लाई का जिक्र हो रहा है कि जो कमरे में उड़ रही थी, तो इसलिए हमने द का प्रयोग किया। The can be used with countable and uncountable, singular और प्लूरल दोनों के साथ यूज हो सकता है, जबकि ए और एन का सिर्फ सिंगुलर नाउन के साथ ही यूज होता है। अब हम द कहाँ कहाँ यूज करेंगे, एक तो क्लियर हो गया कि जब विशेष हो, जैसे यह वही लड़का है जिसने मुझे, जिसने मेरा पेन चुराया था, he is the boy who stole my pen. तो ये विशेष जब भी हो जाए कि ये वही है, यह वही लड़का है जिसने प्रथम स्थान हासिल किया, तो इस ढंग से हम द का प्रयोग करते हैं। एक जब पर्टिकुलर क्लास को व्यक्त करता है कोई चीज़, जैसे the rich, the poor, the lucky, the rich should help the poor, कि अब एक गरीब की बात नहीं, सभी गरीबों की बात की जा रही है, सभी अमीरों की बात की जा रही है। The rich should help the poor, की अमीरों को गरीबों की सहायता करनी चाहिए। तो जब कोई होल क्लास को प्रेजेंट करता हो, प्रेजेंट करता हो तो वो द लगाएंगे हम। इसी प्रकार जैसे किसी जाति विशेष को प्रकट करता हो, the tiger is a cruel animal, the fox is a cunning animal, तो टाइगर ये सभी टाइगर्स की बात हो रही है, इसलिए हम द का यूज करेंगे, द टाइगर, द फॉक्स। इसी प्रकार एडजेक्टिव जब क्वालिटी शो करता हो, the beauty of the flower. उसके अलावा सुपरलेटिव डिग्री, सुपरलेटिव डिग्री अभी आपने डिग्री पढ़ी थी पहले, गुड, बेटर, बेस्ट। जब भी सुपरलेटिव डिग्री आती है तो उसके साथ भी हम द का प्रयोग करते हैं। It is the smallest bird in the zoo, the smallest, यानी सुपरलेटिव डिग्री के साथ हम द का प्रयोग करते हैं। अब ए नाउन का प्रयोग to show a unit of measure, eggs are sold by the dozen, milk is sold by the litre, तो इस ढंग से भी हम द का प्रयोग करते हैं। अगला है कि जितने भी डायरेक्शन हैं और, और नेचुरल थिंग्स हैं, डायरेक्शन और यूनिक जो भी कहें या हम नेचुरल कहें, यूनिक जो हैं जैसे द अर्थ है, द मून है, द सन है, द प्लानेट्स हैं और डायरेक्शन है the east, the west, the north और साउथ, यानी कि यूनिक जो चीज़ें हैं उनके साथ हम द का प्रयोग करते हैं, the east, the north, the south, the moon, the sun, the planet, इस ढंग से। इसके अलावा certain common nouns, the cinema, the temple, the theatre, I often go to the theatre with my family. तो ये हो गया द का प्रयोग। अब जो मेन जहाँ द का प्रयोग जनरल चीज़ें हैं इनके साथ द का ही यूज होता है। जैसे इन सब के साथ हम द का यूज करेंगे। सीज एंड ओशियंस, समुद्र और सागर जितने भी हैं जैसे दे रखे हैं, the Pacific Ocean, Atlantic Ocean. जो पवित्र पुस्तक है उनके साथ द का प्रयोग करेंगे, the Quran, the Ramayana, the Mahabharata. Train, ships, aeroplane जितने भी हैं उन सब के साथ the, the Rajdhani Express, the Emirates. नदियों के साथ the Ganga, the Yamuna, the Brahmaputra. Mountain जितने भी हैं the Himalayas. Newspaper, the Times of India, the Tribune. Countries यदि उसमें common noun, the United Kingdom, the United State of America. Important जो बिल्डिंग है the Taj Mahal, the Qutub Minar, तो इन सब के साथ भी हम क्या लगाएंगे, द का प्रयोग करते हैं। तो ये सब हम ध्यान रखेंगे, ये सब याद रखेंगे कि किन किन के साथ द। तो द कहाँ का यूज हुआ है ये आपको क्लियर हो गया। स्पेसिफिक कोई विशेष आ जाए, किसी जाति विशेष को प्रकट करता हो पूरी जाति के लिए, the rich, the poor, the tiger, the cow, तो इस यानी कि पूरी जाति की विशेषता प्रकट करता हो। और यूनिक चीज़ हैं जैसे दिशाएं हैं, east west north south, natural thing जैसे सन मून, ये सब इन सब के साथ हम द का प्रयोग करते हैं। और अभी जो हमने पढ़ा कि समुद्र, सागर, पवित्र पुस्तकें, train, ships, aeroplane, river, mountains, newspaper, इन सब के साथ भी हम द का प्रयोग करेंगे। तो स्टूडेंट्स आपको ये इसमें proper noun, proper article fill करने हैं। इसमें ए आएगा, एन आएगा, द आएगा, तो ये आप खुद करेंगे। ये टेंशन टेंशन है। अब हम ये देखेंगे कि कहाँ Article का प्रयोग नहीं होता, Article का प्रयोग कहाँ नहीं करेंगे हम। तो एक तो प्रॉपर नाउन जब भी हो, किसी का नाम हो, प्रॉपर नाउन जब भी हो उसके साथ हम Article का यूज नहीं करेंगे। जैसे Mahendra Singh Dhoni leads the Indian cricket team, तो महेंद्र सिंह धोनी के साथ हम Article का प्रयोग नहीं करेंगे, कोई भी नाम हो। एक प्लूरल नाउन है तो उनके साथ हम जैसे children love ice cream, birds eat worms, तो उसके साथ भी हम Article का प्रयोग नहीं करेंगे। फैमिली रिलेशन जैसे फादर है, मदर है, ब्रदर है, इन सब के साथ भी हम Article का प्रयोग नहीं करेंगे। फादर, मदर। एब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ जैसे ऑनेस्टी है, हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ भी Article का प्रयोग नहीं करेंगे। तो ये है जिनके साथ हम Article का प्रयोग नहीं करेंगे। नेम ऑफ गेम के साथ क्रिकेट है, चेस है, हॉकी है, इनके साथ Article का प्रयोग नहीं करेंगे। भोजन के जैसे लंच है, ब्रेकफास्ट है, डिनर है, इनके साथ Article का प्रयोग नहीं करेंगे। और बीमारियों के नाम हैं मलेरिया, टाइफाइड, इनके साथ Article का प्रयोग नहीं होता। और महीनों के नाम, दिनों के नाम, मौसम, मंडे, जनवरी, इनके साथ हम Article का प्रयोग नहीं करते। तो ये आप ध्यान रखेंगे, इनके साथ हमें Article कोई भी नहीं यूज करना है। तो स्टूडेंट्स ये सब आप अच्छे से करेंगे तो Article का टॉपिक समाप्त होता है। ये जो दो एक्सरसाइज है ये आप अच्छे से करेंगे। Okay students.